Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए देखते हैं आज का परसेंटेज का क्वेश्चन, किस तरीके से इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं, क्या चीज़ें हैं जो लैंग्वेज प्रॉब्लम हमें करती है, वो चीज़ें यहाँ पे बिल्कुल ब्रेक करके समझाई जाएंगी, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्वेश्चन को ब्रेक करना, उसकी लैंग्वेज को ब्रेक करना आ जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं पहला question. Two numbers are less than a third number. दो नंबर नहीं पता कौन है, लेस है किससे, तीसरे नंबर से। Then के बाद जो आता है, जो प्रीवियस वीडियोस जिन्होंने देखी होंगी उन्हें पता है कि मैं किस तरीके से ब्रेक करती हूँ। ठीक है, देन अ थर्ड नंबर। ठीक है भाई, हमें नहीं पता वो थर्ड नंबर क्या है, लेकिन थर्ड नंबर से कम है कौन, जो शुरू के दो नंबर है, first number, second number, third number. ठीक, तो मैंने कहा था देन के बाद जो वैल्यू लिखी होती है उसके बारे में पहले पता होना चाहिए, तो वो हमें नहीं पता, लेकिन यहाँ काम चल रहा है परसेंटेज पे, तो उसको मान लो सौ, उसको मान लो सौ। तो अगर थर्ड नंबर हमारा हंड्रेड है तो जो शुरू के दो नंबर हैं वो थर्टी सेवन परसेंट लेस है, बाय लिखा है ना, उतना कम कर दो, मतलब less than a third number by thirty seven, thirty seven कम है, दूसरा नंबर थर्टी कम है, किससे, थर्ड नंबर से। रिस्पेक्टिवली का मतलब ये हो गया कि पहली वैल्यू पहले के लिए, सेकंड वैल्यू सेकंड के लिए। तो ये जो सेकंड नंबर होगा वो थर्टी परसेंट लेस होगा किससे, इससे। तो इसका थर्टी परसेंट कितना होगा, थर्टी होगा। तो थर्टी इसमें से कम करोगे तो सत्तर। अब कह सकते हैं कि ये, ये जो नंबर है इससे थर्टी परसेंट कम है, ये जो नंबर है इससे थर्टी परसेंट, इससे कह रहा है, देखो यहीं पे चीज़ समझो कि दोनों के बीच का अंतर तीस है, किससे कह रहा है, इससे, इससे ना तो नीचे ये आएगा। अगर इससे कहता कम की बात कर रहे हैं तो कम किससे है भाई, इसी से तो कम है, इससे कम है तो इसको नीचे रखेंगे। अगर वो हमें कह देता कि ये वाला नंबर, समझो यहाँ पर ये वाला नंबर इससे कितना ज़्यादा है, तीस ज़्यादा है, लेकिन किससे ज़्यादा है भाई, कंपैरिजन किससे कर रहे हो, इससे, तो इसको नीचे रखते। ठीक है, तो देखना है कि कंपैरिजन किससे हो रहा है। तो उसने कहा है कि सेकंड नंबर जो है थर्ड नंबर से थर्टी परसेंट कम है, इससे थर्टी परसेंट कम है तो इसका थर्टी परसेंट निकालेंगे, इसमें से ही माइनस कर देंगे तो सेवेंटी आएगा। सौ का तीस परसेंट तीस ही होता है। ठीक है, दूसरी बात उसने कहा है कि जो फर्स्ट नंबर है वो भी थर्ड नंबर से थर्टी सेवन परसेंट कम है, तो इसका थर्टी सेवन परसेंट थर्टी सेवन ही होगा, तो इसमें से जैसे हम थर्टी सेवन माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा सिक्सटी थ्री। तो इन दोनों को अगर आप देखते हो तो ये वाला नंबर इससे थर्टी सेवन परसेंट कम है। ठीक है, देख लो दोनों का अंतर थर्टी सेवन किससे कम है, इससे कम है, इंटू हंड्रेड, तो थर्टी सेवन परसेंट आएगा। अगर वो कहता ये वाला नंबर कितना ज़्यादा, भाई यही तो ज़्यादा है, अगर वो ज़्यादा के बारे में बात करने लग जाता तो हम क्या करते, ये वाला नंबर इससे कितना ज़्यादा है तो थर्टी सेवन ज़्यादा है, परसेंटेज में पूछे तो इससे ज़्यादा है, इससे कंपैरिजन आ रहा है तो ये, तो देन के बाद ये वाली वैल्यू लिखी होती, ठीक है, तो वो चीज़ हमारे समझने की। देन के बाद थर्ड नंबर का है तो इससे कंपैरिजन कर रहे हैं। तो अब उसने कहा है what percentage is the second number, second number more than the first, more than the first, कि सेकंड नंबर जो है मोर है, तो दिख ही रहा है सेकंड नंबर थर्ड नंबर से मोर तो है ही, कितना मोर है, सेवन मोर है, सात ज़्यादा है। देन किससे, फर्स्ट वाले से, तो देन के बाद जो लिखा है फर्स्ट उसको नीचे रखना है इंटू हंड्रेड, सात से गया नौ बारी, हंड्रेड बाय नाइन आ गया, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट अगर इसे करना था तो ऐसे कर सकते थे कि भाई दोनों के बीच में जो यहाँ पर डिफरेंस रहेगा वही यहाँ पर रहता है, तो दोनों के बीच में सात का अंतर था तो सात ही हमने रखा, ठीक है। तो उसने देन द फर्स्ट बोला था, देन द फर्स्ट बोला था, तो फर्स्ट नंबर क्या होता, फर्स्ट नंबर हम अपने आप सोच सकते थे कि सौ में से सैंतीस गया सिक्सटी थ्री, तो डायरेक्ट सिक्सटी थ्री नीचे रखते इंटू हंड्रेड, तो वो प्रैक्टिस से आ जाती हैं चीज़ें कुछ, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और कमेंट्स करके ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना ताकि आपको ऐसी नई नई वीडियोस और भी मिलती रहें।